नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी अपनी प्राची अधिकारी। swara bhaskar फिर से अपना गटर सा मुंह खोल बैठी हैं और swara bhaskar का कहना है कि एक जगह पर एक सीन है, एक चित्र दिखाया जा रहा है, चित्रण मतलब वीडियो, उसमें जो हिंदू हैं वो जय श्री राम के नारे लगा रहे हैं और वहाँ पर गुरुग्राम में नमाज़ हो रही थी, तो वहाँ सार्वजनिक स्थल पे नमाज़ हो रही थी। अब पहली बात तो ये, swara bhaskar तुम्हें you are ashamed because you said that you are a Hindu. पहले तो डुप्लीकेट औरत, तुम हिंदू हो नहीं, तुम्हारे जो नाजायज़ और जायज़ संबंध हैं सारे गैर हिंदुओं से हैं और तुम्हारा दाना पानी जो है वो गैर हिंदुओं से आता है, वरना इतनी गंदी शक्ल में और ऐसा लगता है कि मुंह में कुछ लिया हुआ है, ऐसी ऐसी शक्ल को तो कभी काम ही नहीं मिलना चाहिए। ना तुम्हें एक्टिंग आती है, ना तुम्हारी शक्ल अच्छी है, फिर भी तुम्हें काम मिलता है और ना तुम्हें कोई लोग देखना चाहते हैं उसके बावजूद भी, ठीक है ना। नकली लाइक, नकली पोस्ट में कमेंट वाली औरत, सुनो, we are really ashamed कि तुम अभी तक हिंदू नाम लगा के नाटक कर रही हो। जो तुम्हारा नाम है उस असली नाम में आओ। और अगर जिस औरत को ये कह रही है कि तुम्हें हिंदू होने पर शर्म है, you are ashamed of being a Hindu, ashamed of being a Hindu, ये जो तुमने लिखा है जय श्री राम के लिए, हे राम तुम्हारी जय हो के लिए तुम्हें शर्म है, तो मुझे तो लगता है तुम्हें हिंदू कह ही क्यों रही हो, तुम्हें इसका मतलब समझ में ही नहीं आ रहा है कि वो क्या है। एक सार्वजनिक स्थल पे नमाज पढ़ने में तुम्हें शर्म नहीं आ रही अली के ऊपर, जिसके साथ तुम इंटरकोर्स में मगन हो, ठीक है, उसके साथ तुम्हें जिस्मानी ताल्लुकात में तुम मगन हो और जो तुम्हारे 8-10 बिजनेसमैन होंगे उनके साथ तुम मग्न होगी यही सब करने में। तो यार तुम लोगों का तो एक धंधा बन गया है। सीधे सीधे एक चकला खाना खोल लो, अपने घर में तुम बुलाती हो लोगों को, उनके साथ कर लो। तुम्हारा ग्रुप क्या है? वो एक अनुराग कश्यप, वो भी एक फर्जी ड्रगी आदमी। आजकल क्या ड्रग लेकर कुछ नया नया शौक पाल रखा है मुंह ज़्यादा चलाने का। किसी दिन रोड में आएगी चप्पल पड़ेंगे तुझे, ठीक है ना। ये भारत में इतनी रहकर बकवास करती है, जा इस्लामाबाद में जाके बोलना ये सब, इस्लामाबाद में बोल क्या I am ashamed of being a Muslim, बोल बोल। पहले तो तुझे वहाँ हिंदू रहने नहीं देंगे और तू हिंदू है भी नहीं। और तुझे मैंने 10 बार कहा है, अगर अपने बाप की औलाद है, जिस काफिर बाप की औलाद है, उस काफिर बाप की अगर औलाद है तो अपना असली नाम बता। इतनी गंदी शक्ल, बात तो अच्छी करो कम से कम।
कम से कम बात तो अच्छी करे इंसान, शक्ल अच्छी नहीं है। तुझे वो जो पिछवाड़ा झुका के वहाँ पर नमाज़ पढ़ रहे हैं उसमें तेरे को शर्म नहीं आ रही है कि तेरे देश के जो बच्चे हैं उनका जो बचपन है वो छिंग रहा है। जहाँ उन्हें खेलना चाहिए वहाँ वो किसी प्लेग्राउंड में आकर हकते मूतते हैं, टॉयलेट करते हैं, पेशाब करते हैं और वहाँ पर वहीं पर वज़ू करके टॉयलेट करने के बाद नाड़ा खोल के टॉयलेट करने के बाद वहीं पर वज़ू करते हैं पानी ला के मट्टी से। इवन इन मुसलमानों की एक और बता दूँ चीज़ कि जब इनको पानी नहीं मिलता तो ये मट्टी से वज़ू कर लेते हैं, इनको अलाउड है। तो जब इतना कुछ अलाउड है, इतना कुछ कर लेते हैं, उसके बाद ये पिछवाड़े झुका के हर जगह दूसरे को तकलीफ़ देने के लिए झुक जाते हैं। फिर कहेंगे ऐसा थोड़ी, जब पकड़े जाएंगे, जब इन पे दूसरा हावी होगा तो कहेंगे नहीं नहीं दूसरे को तकलीफ़ देकर नमाज नहीं होती, ऐसा नहीं होता। तो बच्चे बेचारे जिनका बचपन छीना जा रहा है, जिनका वो पार्क है, और ये गंदी औरत को उसमें शर्म नहीं आ रही है कि वो बच्चों का I am ashamed कि I am living in India where people are occupying illegal, people are with the illegal ways they are occupying our public property. ये नहीं बोल सकती है? This place belongs to children, this place belong to people. ये नहीं बोल सकती कि सार्वजनिक स्थल पे नमाज पढ़ना मना है? तेरे को पता है कानून है। जाहिल गंवार औरत, JNU की पैदाइश, 10 बापों की एक औलाद आंटी, ये एक JNU जो है, ये जो पार्क है, ये पार्क में नमाज़ पढ़ते हैं, रोड में नमाज़ पढ़ते हैं। तेरे को पता है swara bhaskar, देख पहली वाली वीडियो में तो तेरे को मैंने दीदी जी करके बड़ा अच्छा जवाब दिया था, लेकिन इस बार तो मैं तुझे बहुत गंदे ढंग से दे रही, क्योंकि एक बार समझाया जाता है, दूसरी बार समझाया जाता है, तीसरी बार लात मारी जाती है, वो तेरे को मारी है मैंने। सुन, सार्वजनिक स्थल ना ये पिछवाड़ा झुका के नमाज़ पढ़ने के लिए नहीं होता ना, वहाँ पर रोक कर लोगों को डिस्टर्ब करने के लिए होता है। और तेरे को पता है कि जब ये ट्रेन जब चलती है और इसको कोई रोक दे एक मिनट के लिए भी, और जब ये देरी से पहुँचती है, कितने करोड़ों का नुकसान होता है, कितनी चीज़ें इसकी वजह से रुक जाती हैं। जब पता ना हो या पता होकर भी नाटक करा जाए तो ये होते हैं जुत खाने वाले काम। और कैसी पब्लिक है, इस औरत को निकलते हुए देखते हो, और जो औरतें इसके वहाँ काम करती हैं, नौकरानी इसने रखी है कि नहीं रखी मुझे तो नहीं पता, जो मेड है ना इसकी, अगर वो हिंदू है तो इसके मुंह में जाके थूक के आना प्लीज़। बड़ी गंदी औरत है ये, इतनी गंदी औरत, मुझे तो इसके बारे में बात करते हुए शर्म आती है कि इस प्रकार की ये वाहियात औरत, इसको इतना बेयर कर कैसे रहे कोई। इसको आप लोग इसको क्यों नहीं, इसकी जो ये ट्वीट करती है उसको जाके केवल जाके रिपोर्ट करते हैं, ट्वीट को क्यों नहीं रिपोर्ट करते आप लोग?
कि इस प्रकार के Hindu sentiment, I am ashamed, I am a Hindu. अरे तू अशेम्ड तो बन जाना, तू खुल के बनना, बन तो तू गई है। जब से तू नाचने लगी है इन खानों के बंगलों में, है करीना का बच्चा क्या आजकल देना बंद कर दिया तुझे करीना ने? करीना पॉटी साफ करने के लिए तेरे को बच्चा देती थी, दाई बनने के लिए, तो आजकल मना कर दिया तेरे को क्या? क्या वहाँ से पार्ट टाइम नहीं हो रहा है? तो घटिया ट्वीट करने वाली औरत, गंदा मुंह, मुंह में क्या लिया हुआ है, पहले मुंह सही करो अपना। इसकी औकात देखनी है तो एक होटल नाम की मूवी है, उसमें देखना, इसके पूरे मुंह में यहाँ पर पता नहीं क्या क्या है। और ये है हमारी, ये है हीरोइन, ये है हीरोइन, पता नहीं किस बात की ये हीरोइन है, ना शक्ल ना अकल ना कुछ ना कुछ, ये है हीरोइन, ये है एक्ट्रेस। हीरोइन तो खैर बोलना ही नहीं चाहिए, ये है एक्ट्रेस। ये है आप लोगों को ट्वीट करने वाली। आप लोग भी हैं गजब जो इसकी बातों का जवाब देते हैं और मुझसे कहते हैं रिएक्शन दो। ये दो कौड़ी की औरत के लिए मैं क्या रिएक्शन दूँ बाबा? बहुत बार कहा गया है इसलिए आके रिएक्शन दिया है, लेकिन पता है आइंदा से मुझसे मत बोलना, क्योंकि आप लोगों की कमी है जो आप इसको मुंह तक लगाते हो। पिछली बार जब मैंने रिएक्शन दिया तो आपने कहा रिएक्शन मत दिया करो, अब रिएक्शन नहीं दिया तो आप कहते हैं रिएक्शन दो। बहुत लोगों ने कहा है इसलिए कर रही हूँ। मुझे तो इसको देखकर अगर मेरे सामने आ जाए ना, मैं जुत जुत बजा दूँ उसको, ऐसा मुंह है इसका, ऐसे करके बात करती है। ये किसान आंदोलन में जाकर पैसा बांटने वाली, ये देशद्रोहियों के साथ खड़े होने वाली, ये मुल्लों की एजेंट, पाकिस्तानी ISI की एजेंट ये मैंने इसको एक दिन कहा कि ISI की एजेंट है ये, इसको तो मार खानी चाहिए लिखा, तो उसको ट्वीट को इसने रिपोर्ट करा। तो मैंने उससे पूछा कि किस बात का रिपोर्ट है, अगर मैं कह रही हूँ कोई ISI का एजेंट है तो ट्विटर को इसमें क्या आपत्ति है, क्या आपत्ति थी ट्विटर को? फिर वापस उन्होंने मेरा ट्वीट कर दिया। और जब जो लड़की उसका साथ दे रही थी, मैंने कहा हेलो हेलो, तेरा भी किसी मुल्ले से चक्कर है क्या? वो लड़की ने वाइट कलर का बुरखा पहना हुआ था, तो वो लड़की तो पकड़ी गई। वो लड़की इसी की साथ की थी, इसका सपोर्ट कर रही थी, और वो उसने बुरखे में, मैंने उसका पुराना निकाल लिया, तो बुरखे में उसने ईद की मुबारक दी थी। तो मैंने कहा क्यों, तेरा कोई दुबई के मुल्ले से चक्कर है ना? तो इतना चिढ़ गई क्योंकि वो बुरखा जो था बाहर का बुरखा था, यहाँ का नहीं था। अब आप सोचिए ना कि इसका साथ देने वाले भी इसी जैसे हैं, और वो भी JNU की लड़की थी, कोई जूनियर, इसकी जूनियर, मतलब बुज़ुर्ग <laughs> इससे थोड़ी छोटी, हमसे काफ़ी बुज़ुर्ग, समझ गए। इनकी हरकतें देखकर तो JNU वालों को तो देखकर, ये JNU का जो प्रोडक्ट है ना, इनको देखकर तो लगता है कि हम तो बच्चे ही हैं अभी।
ये इतने वाहियात बात करने वाली है, हर साल 5-6 मर्द बदलने वाली, ये हिंदुनिज़्म पे भाषण देती है। जहाँ इसको फ्री का घर मिल गया, फ्री का रहना मिल गया, फ्री का खाना मिल गया, ये ऑटो में जाती है। अब देखिए जब इसका स्टाइल इतना ज़्यादा है तो कहा जाता है ना, देखिए हम तो हर किसी चीज़ में जा सकते हैं। सॉरी बस नहीं, बस में नहीं जा सकती मैं। प्लेन, कार, ट्रेन, ट्रेन भी ठीक है, प्लेन भी ठीक है। Plane number 1, train number 2, car, car भी ओके। बाकी बस बिल्कुल पसंद नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। और इतना तो कमाया कि उसमें मैं किसी को वो नहीं बोल रही, बुरा नहीं बोल रही, कोई जाते हैं लोग जाते हैं, लेकिन मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, मुझे नहीं अच्छी लगती बस। सॉरी, इतनी मेहनत करी है बस में बैठने के लिए नहीं करी है। स्कूल के टाइम पे खूब बैठी हूँ बस में, स्कूल टाइम में, और मजबूरी में एक दो बार बैठना पड़ा वॉल्वो में, लेकिन मुझे नहीं अच्छी लगती, बिल्कुल नहीं अच्छी लगती, कमर दर्द हो जाता है। मैं ट्रेन में जा सकती हूँ, प्लेन सबसे पहले, कार, कार में पीछे सो गए, ट्रेन, ट्रेन भी ठीक है, बस नो। बहुत मुसीबत है, कुछ नहीं है और बहुत मजबूरी है तो एक बार को चलो काम पहले है इसलिए, लेकिन लोकल के लिए तो कभी यूज़ नहीं करा ना करूँगी। कार जिंदाबाद। मैं लॉन्ग जर्नी की बात कर रही हूँ, कभी नहीं, नहीं कभी नहीं। तो ये तो ऑटो में जाती है, इतना बड़ा, इतना अपने नाम का बुलबुला बनाकर, मैं swara bhaskar, मैं ये, हाँ, इतना नाम का बुलबुला बना के ये ऑटो में फिरती है और बता देती है कि मैं आऊँगी ना तो मेरे खींच लेना। तो कहेंगे स्वरा जी आप कहाँ जा रही हैं, कौन पूछ रहा है इसको, हैं? मैं खुद 5'3" हूँ, ये तो ना इसकी शक्ल है ना कुछ है, ये इतनी छटंगी सी है, इतनी गंदी लगती है ये, हैं ये हीरोइन, भाई एक्ट्रेस है ये। मतलब देखो एक्ट्रेस अगर आप हो या तो आप करेक्टर आर्टिस्ट हो, अलग बात है, आपको रोल करना है करेक्टर का। अब जब आप मेन लीड करते हो तो आपको फिगर भी अच्छा चाहिए, उसको शक्ल तो चाहिए ना, कोई ये वो थोड़ी ना है, कोई मायावती का क्या बोलते हैं उसको, आरक्षण वाला थोड़ी ना बिल है कि यहाँ पर आप ऐसी बन जाओगे। एक्ट्रेस के लिए तो शक्ल अच्छी होनी चाहिए ना आपकी। अब बताओ ये एक्ट्रेस है ना, इसको एक्टिंग आती है ना कुछ, ये करेक्टर रोल लायक नहीं लगती मुझे ये, और ये यहाँ सर्वाइव कर रही है ये, और ये हमारे भारत में रह के इतनी बकवास कर रही है, और इसको आप झेल रहे हैं और कह रहे हैं कि इस पर रिएक्शन दो। ऐसी औरत को तो औरतों ने ही मिलकर सबक सिखाना चाहिए, क्योंकि आदमी कुछ बोलेंगे तो फेमिनिज्म का कार्ड हो जाएगा। ये जो गांजा चरस पीने वालों के लिए साथ खड़ी होने वाली, ये देश में किसान आंदोलन के नाम पे हो रहा नंगा नाच, उस पे जो देश की अर्थव्यवस्था को रोज़ रोज़ नुकसान पहुंचाने वाले उन गुंडों का जो रोड रोक के बैठे थे उनका समर्थन करने वाली ये जावेद अख्तर, ये फरहान अख्तर का चमची उनकी हैं, वो जो लोग भारत के NRC और CAA के प्रोटेस्ट में जाकर शाहीन बाग में बिरयानी खाने वाली ये औरत, और ये खाली नहीं जाती थी, ये वहाँ विदेशों से आया हुआ पैसा लेकर जाती थी उनको बांटने के लिए, और इतनी गंदी शक्ल में ये बैठती थी। ये उस औरत को आप लोगों का संरक्षण क्या है कि आप इसकी पोस्ट को जाके लाइक करते हैं, उस पर रिप्लाई करते हैं। कुछ नहीं करना था आपको, रिपोर्ट करना था, वो भी नहीं कर सकते आप। अपनी ताकत तो देखते हिंदुओं की कि इसमें सेंटिमेंटल जो सेंटिमेंट्स हैं, रिलीजियस सेंटिमेंट, केस कर दो कि कह रही है I am ashamed of being a Hindu, वो भी श्री राम के गूंज को ये I am ashamed कह रही है, तो जाके 20 थानों में अलग अलग जगह पे FIR दर्ज करो। जब ऐसा होगा तो खुद ही औकात में आ जाएगी। इसकी हर बात में FIR जाके वो कर दो, ये जो भी हिंदुओं के अगेंस्ट बोलती है हर जगह जाके वो कर दो FIR, देखो ना फिर क्या होगा, इसको कैसे बैन नहीं होगी ये करके देखो एक बार, आगे आपकी मर्ज़ी। क्योंकि ऐसी वाहियात औरत ना जिसको कुछ आता है ना कुछ, कम्प्लीटली बाइकआउट कर दो। देखो उसको पैसे ट्वीट के इसीलिए मिल रहे हैं क्योंकि आप रिएक्ट कर रहे हैं। जब आप उसको बिल्कुल इग्नोर कर देंगे और उसकी चीज़ को रिपोर्ट करेंगे, जब वो हिंदुओं के नाम पर लिखती है जय श्री राम पर उसको शर्म आ रही है, तो आपको क्या करना है, आपको ऐसा कुछ नहीं करना, आपको जाके उसको रिपोर्ट कर देना, बस वो कर दो कि भाई इसको हमारे रिलीजियस सेंटिमेंट हिंदू होने पर इसको शर्म आ रही है, ये बोल रही है, तो हम तो हिंदुओं को ही समझा सकते हैं, बाकी तो भाई जिहादी वर्ग अपना काम कर रहा है, वो तो अपने लगे हुए हैं। और ऐसे टट्टू जो हैं जो मन से इस्लाम वाले हैं और बाहर से हिंदू नाम रख के बैठे हुए हैं, उनका हम क्या ही बोलें। चलिए इसी संदेश के साथ कि आप इस प्रकार की बेफजूल औरत को कभी ना जैसे दिखे वैसे दो जूते तो अवश्य मारेंगे और महिलाओं से पड़वाएंगे, और इस देश की महिलाएं कम से कम अपने श्री राम के लिए जागरूक होकर ऐसी औरतों के मुंह पे थूकेंगी ज़रूर जहाँ मिले, तो बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि महिलाएं हैं, महिलाओं को महिला कुछ कह नहीं सकती, ठीक है ना। इसी संदेश के साथ मैं प्राची अधिकारी ऐसी औरत पे थूकते हुए अब आपसे विदा लेती हूँ। अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं करते तो चैनल सब्सक्राइब करें और प्लीज़ अपने कमेंट के माध्यम से लिखें। जय जय हिंद, जय जय भारत, वंदे मातरम, जय श्री राम।